नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
cm Hemant की खतियानी जोहार यात्रा गढ़वा से शुरू, बेरोजगारी होगी कम। खतियानी जोहार यात्रा का शुभारंभ मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने गुरुवार को गढ़वा के टाउन हॉल के मैदान से किया है। इस मौके पर उनके साथ पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर, कृषि मंत्री बादल पत्रलेख एवं श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता भी उपस्थित थे। खतियानी जोहार यात्रा को संबोधित करते हुए सीएम श्री सोरेन ने कहा है कि राज्य सरकार युवाओं को रोजगार के लिए पाँच से पच्चीस लाख रुपए तक ऋण उपलब्ध करा रही है, इससे बेरोजगारी कम होगी। सीएम श्री सोरेन ने कहा है कि 20 सालों का जख्म तीन साल में नहीं भरा जा सकता, इसके लिए और समय की जरूरत होगी। उन्होंने कहा है कि अगले साल से राज्य सरकार राज्य के सभी जिला मुख्यालय में सीबीएसई से मान्यता प्राप्त एक स्कूल खोल रही है। इससे गरीब के बेटे पढ़ लिख कर आगे बढ़ेंगे। इसके बाद प्रखंड और पंचायत स्तर पर यह व्यवस्था की जाएगी। उन्होंने कहा है कि सावित्रीबाई फुले योजना के तहत बालिकाओं को हर माह चार हज़ार रुपये मिलेंगे और 18 साल के बाद एक मुश्त चालीस हज़ार रुपये सरकार देगी। इसके बाद आगे की पढ़ाई भी राज्य सरकार कराएगी। इसके अलावा प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने और रहने खाने के लिए भी राज्य सरकार व्यवस्था करेगी। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद की माने तो बंगाल की खाड़ी में बन रहे निम्न दबाव व इससे उठे चक्रवात के तमिलनाडु में टकराने पर 8 दिसंबर की रात Jharkhand के कई इलाकों में बादल छाए। इससे 8, 9 व 10 दिसंबर को Jharkhand के मौसम में बदलाव का अनुमान है। 9 दिसंबर की सुबह में कोहरा छाया रहेगा और हवा चलने से ठंड बढ़ेगी। बादल के चलते रात में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की बढ़ोतरी हो सकती है। लेकिन उत्तर भारत में हो रही बर्फबारी से 11 दिसंबर से Jharkhand में और पारा गिरने की संभावना है। इससे Jharkhand में शीतलहर चल सकती है। बता दें, कांके का न्यूनतम तापमान में बुधवार को और कमी आ गई है। मंगलवार को Ranchi का न्यूनतम तापमान 12 डिग्री था, जबकि बुधवार को 10.6 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। Ranchi के JSCA stadium में 27 जनवरी को भारत और न्यूजीलैंड टी ट्वेंटी मुकाबला। Jharkhand की राजधानी Ranchi को अगले साल जनवरी में एक और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की मेजबानी मिली है। यहां भारत न्यूजीलैंड के खिलाफ 27 जनवरी को एक टी ट्वेंटी मुकाबला खेलेगा। बीसीसीआई ने भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेले जाने वाले घरेलू सीरीज का शेड्यूल जारी कर दिया है। न्यूजीलैंड को भारत दौरे के दौरान तीन वनडे और तीन टी ट्वेंटी सीरीज खेलनी है। दौरे की शुरुआत वनडे सीरीज से होगी। बता दें, बीसीसीआई ने Jharkhand स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन को 27 जनवरी को होने वाले मुकाबले की तैयारी करने के लिए कहा है। टिकट की दरों की घोषणा अभी नहीं हुई है। आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 से पहले भारत इस स्टेडियम में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ एक वनडे मुकाबले में भिड़ा था।
Jharkhand बीजेपी में जश्न का माहौल। गुजरात विधानसभा चुनाव में ऐतिहासिक जीत पर Jharkhand में भी भारतीय जनता पार्टी के नेता और कार्यकर्ता जश्न मना रहे हैं। Jharkhand के दो पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी और रघुवर दास ने इसे ऐतिहासिक जीत बताया। वहीं प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने गुजरात की जनता को बीजेपी पर विश्वास जताने के प्रति आभार जताया है। बता दें, Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने कहा है कि गुजरात ने एक बार फिर से इतिहास रचा। उन्होंने कहा है कि पीएम मोदी के विकास मॉडल पर गुजरात की जनता से मुहर लगाई है। यह लोगों को मान सम्मान और आत्मविश्वास की जीत है। उन्होंने कहा है कि इस विराट विजय के लिए गुजरात के देवतुल्य जनता और परिश्रमी कार्यकर्ताओं को बधाई है। वहीं झूठ, फरेब और फ्री की राजनीति को गुजरात की जनता ने नकार दिया है। Jharkhand के तेरह जिलों के बाल वैज्ञानिक बोकारो में दिखाएँगे प्रतिभा। राष्ट्रीय विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं संचार परिषद, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, भारत सरकार की ओर से प्रायोजित एवं साइंस फॉर सोसाइटी Jharkhand की ओर से आयोजित तीन दिवसीय राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस गुरुवार को डीपीएस बोकारो में शुरू हुआ। कार्यक्रम के पहले दिन राज्य के तेरह विभिन्न जिलों से पहुँचे सौ से अधिक बाल वैज्ञानिक प्रतिभागियों ने अपना रजिस्ट्रेशन कराया। बता दें, पहले दिन निर्णायक मंडली के सदस्यों के लिए उन्मुखीकरण कार्यक्रम हुआ है। गढ़वा में अक्षरा सिंह को देर से आने पर हुई तोड़फोड़, लाठीचार्ज। Jharkhand मुक्ति मोर्चा की ओर से आयोजित खतियानी जोहार यात्रा कार्यक्रम के दौरान आयोजित सांस्कृतिक कार्यक्रम में भोजपुरी के स्टार कलाकार अक्षरा सिंह देर से पहुँची। इस कारण उनका कार्यक्रम मुख्यमंत्री के आने के पूर्व नहीं कराया जा सका। मुख्यमंत्री के जाने के बाद जब अक्षरा सिंह का सांस्कृतिक कार्यक्रम शुरू किया जाने लगा तो उस दौरान लोग शोर मचाते हुए कार्यक्रम स्थल स्टेज के समीप आने की होड़ करने लगे। लोग आपस में ही टकरार गिरने लगे। लोगों के हुड़दंग को देखते हुए पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा। लाठीचार्ज से कार्यक्रम स्थल पर अफरा तफरी मच गई है। आईपीएल गोलीकांड में रामगढ़ विधायक ममता समेत तेरह दोषी करार। इनलैंड पावर लिमिटेड गोलीकांड मामले में हजारीबाग के एमपी एमएलए स्पेशल कोर्ट ने रामगढ़ की विधायक ममता देवी समेत तेरह आरोपियों को दोषी करार दिया है। इस दौरान कोर्ट ने सभी की जमानत याचिका खारिज कर दी है। न्यायाधीश कुमार पवन के कोर्ट में 12 दिसंबर को विधायक समेत सभी आरोपियों की सजा सुनाई जाएगी। बता दें, रामगढ़ ज़िले के गोला प्रखंड में 29 अगस्त 2016 को आईपीएल फैक्ट्री में मजदूरों के शोषण के विरोध में आंदोलन हुआ था। आंदोलनकारियों के उग्र होने पर पुलिस फायरिंग में दो लोगों की मौत हुई थी। सरकारी योजनाओं का नहीं मिल रहा था लाभ, सीएम से गुहार पर प्रशासन पहुँचा गाँव। जन जन तक मुहिम चलाकर उन्हें कल्याणकारी योजनाओं से जोड़ने के आदेश को अब राज्य के अधिकारी अमली जामा पहना रहे हैं। ग्रामीण भी अपने हक अधिकार के प्रति जागरूक हो रहे हैं। बता दें, इसका ताज़ा उदाहरण जमशेदपुर के मिर्जा डी सेंट्रल टोल में देखने को मिला है। पूर्वी सिंहभूम के बोड़ाम प्रखंड स्थित मिर्जा डी सेंट्रल टोला के आदिवासी परिवार ने सपने में भी नहीं सोचा था कि उनकी समस्याओं का समाधान होगा।
लेकिन 24 घंटे के अंदर उनकी समस्याओं के निराकरण की प्रक्रिया शुरू कर दी गई। ऐसा हुआ गांव के ही 16 वर्षीय युवा साहिल सोरेन की पहल पर। बता दें, अपने गांव वालों की समस्याओं को देखते हुए साहिल ने आखिरकार पूरी जानकारी मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से साझा कर दी है। सरकारी स्कूल के रसोइयों के बीच होगी कुकिंग प्रतियोगिता। राज्य के सरकारी स्कूलों में कार्यरत रसोइयों के बीच कुकिंग प्रतियोगिता होगी। पहली बार संकुल, प्रखंड, जिला और राज्य स्तर पर प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। सभी जगहों पर प्रतियोगिता के विजेता और उपविजेता को नगद राशि पुरस्कार के रूप में दी जाएगी। इसकी तैयारी के लिए Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को निर्देश दे दिया है। Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकार के निदेशक किरण कुमार पासी ने निर्देश दिया है कि जिस दिन जिस स्तर की प्रतियोगिता होगी उस दिन बनने वाले मेन्यू के अनुसार ही प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। संकुल स्तर पर होने वाली प्रतियोगिता में संकुल की सभी रसोइया और सहायिका भाग ले सकती है। दो से अधिक संतान वाले को चुनाव लड़ने से मना, मामला हाई कोर्ट। Jharkhand में दो से अधिक बच्चे वालों को निकाय चुनाव लड़ने से वंचित रखने के खिलाफ हाई कोर्ट में याचिका दायर की गई है। Ranchi के रहने वाले कृष्णा कुमार ने याचिका दायर कर राज्य सरकार के निकाय चुनाव नियमावली को संविधान के अनुरूप नहीं बताया है। याचिका में कहा गया है कि इस नियमावली से चुनाव में समानता के अधिकार का हनन हो रहा है। राज्य के कई लोगों को सरकार चुनाव लड़ने से वंचित कर रही है। याचिका में निर्वाचन आयोग के आदेश और सरकार की नियमावली को चुनौती दी गई है। नियमावली में कहा गया है कि दो से अधिक संतान वाले महिला या पुरुष निकाय चुनाव लड़ने के योग्य नहीं होंगे। स्कूल में तिरंगे को फाड़कर बनाया डस्टर। Jharkhand के एक स्कूल में राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा को फाड़कर उसका डस्टर बनाने को लेकर विवाद खड़ा हो गया है। मामला पूर्वी सिंहभूम के घाटशिला का है। यहाँ स्थित राजकीय घाटशिला मध्य विद्यालय के प्रिंसिपल पर आरोप है कि उन्होंने राष्ट्रीय ध्वज को फाड़कर उस कपड़े से डस्टर बनवाया और उससे पोछा लगवा दिया। इस बात की जानकारी मिलते ही स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों के अभिभावक आक्रोशित हो गए। अभिभावकों ने स्कूल का घेराव किया और आरोपी प्रिंसिपल के खिलाफ नारेबाजी की। वे प्रिंसिपल को हटाने की मांग पर अड़े हुए हैं। गुमला में एनआईए कोर्ट के आदेश पर इनामी नक्सली की जमीन जब्त। Jharkhand के गुमला में एनआईए कोर्ट Ranchi के आदेश पर जिला प्रशासन ने हार्डकोर माओवादी एरिया कमांडर अजीज अंसारी की संतावन डिसमिल जमीन को अपने कब्जे में ले लिया है। प्रशासन ने यह कार्रवाई गुमला सदर थाना क्षेत्र के लूटो पंसो में डुगडुगी बजाकर और लाउडस्पीकर से जानकारी देने के बाद की है। हार्डकोर माओवादी एरिया कमांडर पर दो लाख का इनाम घोषित है। अजीम अंसारी पंसो गांव का रहने वाला है। कुछ माह पूर्व प्रशासन ने उनके विरोध इनाम की राशि बढ़ाकर पाँच लाख रुपए करने का प्रस्ताव भेजा है।
Jharkhand में किसान ऋण माफी योजना का आंकड़ों से खुल गई सरकार की पोल। Jharkhand में किसानों की ऋण माफी को लेकर ढोल पीटने वाली गठबंधन सरकार की पोल खुल गई है। सरकार गठन के करीब तीन साल के बाद राज्य के महज चार लाख किसानों की ऋण माफी हो पाई है, जबकि पाँच लाख किसानों को पचास हजार रुपये तक की ऋण माफी का इंतजार आज भी है। विभाग ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा की गई समीक्षा के बाद अब विशेष अभियान चलाने का निर्णय लिया है। किसानों से ऋण माफी का वादा कर सत्ता पर काबिज होने वाली Hemant सरकार की पोल खुल गई है। ऋण माफी का ढोल पीटने वाली गठबंधन सरकार अपने कार्यकाल के करीब तीन साल बाद भी अपने ही लक्ष्य से पाँच लाख पीछे चल रही है। ऋण माफी योजना में बैंकों की सुस्ती और कागजी प्रक्रिया के मकड़ जाल ने किसानों के सपने पर पानी फेर दिया है। सिमडेगा पुलिस की एक तीर से दो शिकार वाली पहल। बंदूक उठाकर अपराधियों को पकड़ने वाले हाथ अब हाथों में चौक पकड़ेंगे। खाकी अपराधियों के पीछे भागने के साथ ब्लैक बोर्ड पर शब्दों के पीछे भी दौड़ लगाएँगी। बता दें, Jharkhand के सिमडेगा में फिर से पुलिस अंकल ट्यूटोरियल क्लास शुरू हो रहा है। माओवाद और अशिक्षा के दंश के कारण मानव तस्करी के लिए जाने जाने वाला सिमडेगा में 2 अक्टूबर 2019 को तत्कालीन एसपी संजीव कुमार गरीब और अभावहीन बच्चों में शिक्षा का दीप जला मानव तस्करी पर अंकुश लगाने के लिए पुलिस अंकल ट्यूटोरियल क्लास की शुरुआत की थी। एक नई सोच के साथ उनके द्वारा उस वक्त रोपा गया पुलिस अंकल ट्यूटोरियल क्लास का बीज आज वट वृक्ष का रूप लेने जा रहा है। शराब से रेवेन्यू पर Jharkhand सरकार और छत्तीसगढ़ की एजेंसी आमने सामने। Jharkhand में जिस छत्तीसगढ़ की एजेंसी को शराब से रेवेन्यू का प्याला भरने के लिए बुलाया गया था, आज वह एजेंसी अपने लक्ष्य से कोसों दूर नजर आ रही है। लिहाजा रेवेन्यू के नुकसान से सरकारी महकमे में भी बौखलाहट है। उत्पाद विभाग के सचिव विनय चौबे ने उत्पाद विभाग में बुधवार को एक बैठक की है। इस बैठक में छत्तीसगढ़ एजेंसी के अधिकारियों के साथ शराब के थोक आपूर्तिकर्ता भी शामिल हुए। मिली जानकारी के मुताबिक इस बैठक में एजेंसी को लक्ष्य के हिसाब से काम करने के सख्त निर्देश दिए गए। दरअसल नवंबर तक सरकार को महज एक हज़ार चौरासी करोड़ रुपए की रेवेन्यू के तौर पर हासिल हो पाया, यानी विभाग को अब तक करीब पाँच सौ बासठ करोड़ रुपए का नुकसान हो चुका है। ईडी के समन के बावजूद नहीं हाजिर हुए डीएसपी। न्यायिक हिरासत में रहने के दौरान मुख्यमंत्री के बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा से बातचीत करने वाले साहेबगंज के डीएसपी राजेंद्र दुबे ईडी के समन के बावजूद गुरुवार को ईडी दफ्तर नहीं पहुँचे। रिम्स फोन कांड में ईडी ने पूछताछ के लिए डीएसपी को तलब किया था। बता दें, गुरुवार को साहेबगंज के डीएसपी राजेंद्र दुबे को ईडी के जोनल कार्यालय पहुँचना था, लेकिन वह एजेंसी के समक्ष उपस्थित नहीं हुए। गुरुवार को दिन भर ईडी के अधिकारी राजेंद्र दुबे का इंतजार करते रहे। ईडी इस मामले में डीएसपी के उपस्थित नहीं होने को काफ़ी गंभीर मान रही है। इस मामले में ईडी आने वाले दिनों में कड़े फैसले लेने का मन बना रही है।
कोर्ट फीस मामले में सरकार ने माना सुधार की है जरूरत। Jharkhand हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन और न्यायाधीश सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत में राज्य सरकार की कोर्ट फीस अमेंडमेंट एक्ट को चुनौती देने वाली जनहित याचिका पर गुरुवार को सुनवाई हुई। इस दौरान कोर्ट ने राज्य सरकार द्वारा शपथ पत्र में स्पष्ट जानकारी नहीं देने पर कड़ी नाराजगी जताई। राज्य सरकार की ओर से बताया गया कि कोर्ट फीस को लेकर बनाई गई तीन सदस्यीय कमेटी की अनुशंसा के आधार पर बिल बनकर तैयार हो गया है। इसे वित्त विभाग में भेजा गया है। वहां से अप्रूवल होने के बाद इसे कैबिनेट कमेटी के पास अप्रूवल के लिए भेजा जाएगा, जहां से विधानसभा में इसे पास होने के लिए भेजा जाएगा। Jharkhand हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति में नया विवाद। हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति मामले में फंसा पेच सुलझने की बजाय उलझता ही जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति 2016 मामले में याचिका दाखिल करने वाले अभ्यर्थियों की नियुक्ति की प्रक्रिया Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने शुरू कर एक नए विवाद को जन्म दे दिया है। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने ऐसे 245 अभ्यर्थियों की सूची जारी की है जिन्होंने कोर्ट के समक्ष अपील की थी। इन अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की जांच 14 और 15 दिसंबर को नामकुम स्थित आयोग कार्यालय में होगा। इसके अलावा आयोग ने सैंतीस वैसे याचिकाकर्ता की सूची जारी की है जिनका रोल नंबर और आवेदित विषय उपलब्ध नहीं है। राज्य खाद्य आयोग की पहल, बेहतर कार्य करने वाले डीजीआरओ होंगे सम्मानित। Jharkhand में गरीबों को राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम और Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत मुफ्त और सस्ते दर पर अनाज मुहैया कराया जाता है, लेकिन पीडीएस दुकानदारों की मनमानी, ब्लॉक स्तर पर पदाधिकारियों और बिचौलियों की मिलीभगत से लाभुकों की हकमारी होती रहती है। लाचार लाभुक समझ नहीं पाते कि आखिर शिकायत करे तो कहाँ करे। दरअसल लाभुकों को सुगमता से अनाज मिले, इसकी मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी और जवाबदेही राज्य खाद्य आयोग की होती है। आयोग के अध्यक्ष हिमांशु शेखर ने बताया है कि उन्होंने लाभुकों को जागरूक करने के लिए मुखिया से सीधा संवाद कार्यक्रम चलाया था। इसका नतीजा दिखने लगा है। अब बड़ी संख्या में लोग आयोग के पास व्हाट्सएप और अन्य माध्यम से शिकायत पहुंचा रहे हैं, जिनका तीव्र गति से निष्पादन किया जा रहा है। परीक्षा पे चर्चा 2023 के लिए रजिस्ट्रेशन। पीएम मोदी का बहुचर्चित कार्यक्रम परीक्षा पे चर्चा के छठे संस्करण का आयोजन नई दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में जनवरी 2023 में किया जाएगा। परीक्षा पे चर्चा के तहत विद्यार्थियों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ बातचीत करने का अवसर मिलेगा। इसके लिए रजिस्ट्रेशन 30 दिसंबर तक चलेगा। बता दें, प्रधानमंत्री मोदी इस परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम में छात्रों को परीक्षा के तनाव से मुक्त का मार्ग बताते हैं और शिक्षा और करियर के बारे में उनके सवालों के जवाब देते हैं। इस कार्यक्रम के अंतर्गत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी माता-पिता और शिक्षकों के साथ भी बातचीत करेंगे ताकि छात्रों को उनके सभी सपनों और लक्ष्यों को पूरा करने में मदद की जा सके।
cm Hemant की 12 दिसंबर को गुमला में खतियानी जोहार यात्रा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की खतियानी जोहार यात्रा गुरुवार को गढ़वा से शुरू हो गई है। पहले चरण में राज्य के छह जिलों में यह यात्रा निकाली जाएगी। इस दौरान इन जिलों के विकास को लेकर सीएम अधिकारियों संग समीक्षा भी करेंगे। इसी के तहत 12 दिसंबर को गुमला में खतियानी जोहार यात्रा का आयोजन है। बता दें 12 दिसंबर के कार्यक्रम को लेकर झामुमो जिला कमेटी गुमला ने तैयारी शुरू कर दी है। इसको लेकर पार्टी नेताओं ने बैठक कर चर्चा भी किए हैं। इक्कीस साल से कम उम्र में विवाह शरीर के लिए लाभदायक नहीं, डालसा। राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण एवं झालसा के निर्देशन में बाल विवाह को समाप्त करने हेतु गुरुवार को कैंपेन का आरंभ किया गया है। इस दौरान सदर प्रखंड के कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय कालमाटी में प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश सत्य प्रकाश की अध्यक्षता में जागरूकता शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में डालसा सचिव मनोरंजन कुमार ने कस्तूरबा गांधी विद्यालय की बच्चियों को बाल विवाह से उत्पन्न होने वाली समस्याओं और बुराइयों से अवगत कराया। उन्होंने बच्चियों से कहा है कि इक्कीस साल की उम्र से पहले विवाह करना शरीर के लिए लाभदायक नहीं है। उन्होंने कहा है कि कम उम्र में विवाह करने से अधिकतर बच्चियों की मृत्यु गर्भावस्था के दौरान असमय हो जाती है। Jharkhand सरकार को आईआईटी मद्रास सड़क दुर्घटना न्यूनतम करने में मदद करेगा। आईआईटी मद्रास सड़क दुर्घटना की संख्या को कम करने और उससे होने वाली मृत्यु की संख्या को न्यूनतम करने के लिए एक वैज्ञानिक प्रवर्तन दृष्टिकोण को लागू करने के लिए Jharkhand सरकार की सहायता करेगा। इस सहयोग के लिए गुरुवार को भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास के साथ सड़क सुरक्षा परिवहन विभाग Jharkhand के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया। आईआईटी मद्रास के साथ राज्य सड़क सुरक्षा व परिवहन विभाग ने एक कार्यशाला सह प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया था। इसका उद्देश्य राज्य में सड़क दुर्घटनाओं और इससे होने वाले मानव मृत्यु दर को कम करने के लिए तकनीकी सुविधाएं एवं अनुसंधान था। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.